Hello friends, welcome to Ssc coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में UP POLICE के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं और ये क्वेश्चन पहले भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, यदि ए बराबर 16 तथा बी बराबर 5 है तो इसका पूरे का मान वो पूछ रहा है किसके बराबर होगा? भाई इसके बराबर होगा, इसके होगा, इसके होगा या फिर इसके होगा। ये चार ऑप्शन है, इनमें से किसी ना किसी एक के बराबर तो होगा। चलिए अब मैं यहां पे सबसे पहले बात करता हूं कि इसका पूरे का मान पूछा है, इसी को मैं लिख लेता हूं A square plus B square plus A B. बटे में आपके पास क्या दिया गया, A cube minus B cube, यही तो है भाई। बटे में क्या है, A cube minus B cube. तो चलिए मैं आपको याद दिला देता हूं कि A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या होता है। ये पूरा किसके बराबर होता है, ए माइनस बी, ठीक है, इंटू का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर और प्लस का ए बी, इसी के बराबर होता है। ये बात क्लियर है ना। तो जहां पर A cube minus B cube लिखा हुआ है वहां पर हम इसको भी लिख सकते हैं। तो A cube minus B cube यहां बटे में था तो मैं इसकी जगह पे इसको भी लिख सकता हूं। तो चलिए लिख लेंगे A minus B into A square plus B square plus का ए बी, ठीक है, लिख लिया ना। अब चलिए इस वैल्यू को और इस वैल्यू को देखिए समान है ना, तो A square plus B square plus A B से ये A square plus B plus A B cut जाएगा, कट जाएगा ना। कितनी बार में कट जाएगा, एक बार में कट गया। और बटे में क्या बचा, ए माइनस बी बचा। चलिए ऊपर एक है, ए की वैल्यू कितनी है 16, बी की है 5, ए की है 16, बी की है 5, बीच में साइन माइनस का है, ऊपर एक, 16 में से कटा दो 5 बचेगा 11। ये आपके सवाल का हो गया बिल्कुल सही आंसर, एक के बटे में 11, एक के बटे में 11 यानी कि बी ऑप्शन आपके सवाल का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को आंसर समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, एक विद्यार्थी सही सवालों की तुलना में दोगुने गलत करता है, यदि उसने कुल 48 सवाल किए तो कितने सही किए? बहुत अच्छा सवाल है भाई, ठीक है। एक विद्यार्थी जो है वो सही सवालों की तुलना में दो गुने गलत कर देता है, दो गुने गलत, यानी कि अगर वो सही एक करेगा तो एक का दो गुना गलत कर देगा, यानी कि दो गलत कर देगा। बात क्लियर है। और टोटल उसने कितने सवाल किए हैं, 48 किए हैं। उनका रेशियो कितना बन रहा है, एक रेशियो दो, यानी कि एक सही करेगा तो एक का दो गुना दो गलत कर देगा। जब योग आपके पास 48 है तो अनुपातों का भी योग करो, सही और गलत के अनुपात का योग हो गया 3। कितनी बार में कट जाएगा ये, 16 बार में कट जाएगा।
तो कितने सही किए? सोलह का मल्टीप्लाई सही के अनुपात से करो, एक से यानी कि सोलह ही हो जाएगा। तो कितने सही किए उसने? सोलह सही किए, बी ऑप्शन सही जवाब। अगर गलत पूछा जाता तो गलत के अनुपात से करो, सोलह दूने का बत्तीस हो जाएगा, यानी कि गलत कितने किए उसने? बत्तीस गलत किए। एक बात और कही थी प्रश्न में कि सही सवालों की तुलना में दो गुने गलत कर रहा है, सही किए उसने सोलह, गलत किए बत्तीस, तो दो गुना गलत कर रहा है कि नहीं कर रहा? सोलह का दो गुना बत्तीस होता है। इस चीज को आप चेक कर लें साथ में, ठीक है। यहां पे चेक भी हो गया, आंसर भी सही आ गया, सब कुछ समझ में आ गया। चलिए अब देखेंगे हम अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि P का P प्रतिशत बराबर छत्तीस हो तो P का मान क्या होगा? इन चार ऑप्शन में से ही कोई एक होगा P का मान, इतना तो कंफर्म है। चलिए P का P प्रतिशत, P का, का का मतलब मल्टीप्लाई, कितना P प्रतिशत, P प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, बराबर कितना है? बराबर छत्तीस है, ठीक है। तो हमसे P की वैल्यू पूछ रहा है क्या होगी। चलिए P का मल्टीप्लाई P से करेंगे तो ये P square हो जाएगा, क्लियर है, बराबर P का मल्टीप्लाई P से किया तो P square, और ये सौ का मल्टीप्लाई छत्तीस से करेंगे तो ये छत्तीस सौ हो जाएगा, इतना भी क्लियर हो गया। चलिए P बराबर छत्तीस सौ, ये जो स्क्वायर है पावर दो है, ये बराबर के इधर आएगी ना, बराबर के इधर आएगी तो P के ऊपर से हट जाएगी, बराबर के इधर आएगी तो इसके ऊपर स्क्वायर रूट लगेगा, यानी कि यहां से हटके बराबर के इस तरफ जाएगा तो इधर स्क्वायर रूट का साइन लग जाएगा। P बराबर, अब छत्तीस सौ का स्क्वायर रूट कितना होता है भाई? साठ होता है, छत्तीस का छह और दो जीरो का एक जीरो, यानी कि P का मान पूछा था, P का मान कितना आ गया? साठ आ गया, यानी कि साठ हमारा सी ऑप्शन में दिया गया है। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सभी को समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि हितेश चालीस वर्ष का है तथा रमेश साठ वर्ष का है, तब कितने वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात पांच होगा? भाई इनमें से ही होगा, पांच वर्ष पहले भी हो सकता है, बीस वर्ष पहले भी हो सकता है, दस वर्ष पहले भी हो सकता है। चलिए कोई बात नहीं, चेक कर लेते हैं। हितेश का था चालीस वर्ष और रमेश की आयु थी साठ वर्ष, मान लेते हैं कि पांच वर्ष पहले, तो इसमें से भी पांच माइनस करेंगे और इसमें से भी पांच माइनस करेंगे, ये पैंतीस हो जाएगा और ये पचपन हो जाएगा, ठीक है। अब मैं पांच से, से कटाऊंगा, पांच सत्ते पैंतीस, पांच से से कटाऊंगा तो ये ग्यारह बार में, तो सात अनुपात ग्यारह आ रहा है। चाहिए कितना? तीन अनुपात पांच, तो पहला ऑप्शन हो गया भाई गलत, पहला तो गलत हो गया।
हितेश की आयु थी 40, रमेश की थी 60। दूसरा ऑप्शन ले लेते हैं, मान लेते हैं 20 वर्ष पहले। इसमें से भी 20 माइनस करो, इसमें से भी 20 माइनस करो, ये 20 बचेगा और ये 40 हो जाएगा। 10 से कटेगा दो बार में, 10 से कटेगा चार बार में, तो ये हो गया भाई साहब दो अनुपाते चार। और छोटा करेंगे, दो एक कम दो, दो दूने का चार, एक अनुपाते दो, एक अनुपाते दो हो रहा है, बल्कि चाहिए हमको तीन पांच, तो ये भी गलत हो गया। चलिए तीसरा ऑप्शन ले लेंगे। रमेश की आयु थी चालीस, हितेश की चालीस, रमेश की साठ। तीसरा ऑप्शन ले लेते हैं, मान लेते हैं दस वर्ष पहले, तो दस वर्ष इसमें से भी घटाएंगे, दस इसमें से भी, इसका हो गया तीस वर्ष, इसका हो गया पचास वर्ष। दस से कटाएंगे तीन बार में, दस से कटेगा ये पांच बार में, निकल के आ गया तीन अनुपाते पांच। चाहिए कितना हमको, तीन अनुपाते पांच, और निकल के आ गया तीन अनुपाते पांच। तो कितने वर्ष पहले होगी भाई, दस वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपाते पांच होगा। यह बिल्कुल सही जवाब है आपका। समझ में आ गया। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, कोई संख्या 35 से उतनी ही बड़ी है जितनी वह इकहत्तर से छोटी है, तो वह संख्या क्या है। देखिए ऐसा सवाल कभी भी मिले, गारंटी देता हूं कि पांच सेकंड में आंसर कर दोगे आप, पांच सेकंड में कर दोगे, इस बात की गारंटी ले लो। कैसे करेंगे पांच सेकंड में? कोई संख्या 35 से उतनी ही बड़ी है जितनी इकहत्तर से छोटी है, तो वह संख्या क्या है। तो 35 को लिखो और इकहत्तर को लिखो, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो बस। 35 और इकहत्तर एक सौ छह हो जाएगा, दो से डिवाइड कर देंगे, आंसर तिरपन आ जाएगा। सवाल खत्म। कर नहीं पाओगे पांच सेकंड में, कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? अब इसको चाहो तो चेक भी कर लो। कोई संख्या हमारी 35 से उतनी ही बड़ी है, 35 से उतनी ही बड़ी है, यानी कि तिरपन निकल के आया है, और इकहत्तर से छोटी है, और छोटी कितनी है, इकहत्तर से छोटी है, यानी कि इकहत्तर से छोटी है तो माइनस, और 35 से बड़ी है तो प्लस। चलिए 35 से हो रहा है तिरपन, कितना बड़ा 18, इकहत्तर से हो गया तिरपन, इकहत्तर से हो गया तिरपन, कितना कम हुआ 18 कम हुआ, यानी कि 35 से 18 अधिक है और इकहत्तर से 18 छोटी है, तो उतनी ही बड़ी है उतनी ही छोटी है। बस सवाल को आप आसानी से कर पाओगे मात्र पांच सेकंड में। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, 20 संख्याओं का औसत 30 तथा 30 संख्याओं का औसत 50 है, तो सभी संख्याओं का औसत क्या होगा? देखिए 20 संख्याओं का औसत 30, संख्या का मल्टीप्लाई अगर औसत से किया जाता है तो योग मालूम हो जाता है। दो त्रिक का छह, यानी कि योग हो गया आपका 600, ये हो गया आपका योग।
फिर उसने बोला कि तीस संख्याओं का औसत पचास है, दूसरी हमारे पास तीस संख्या है जिनका औसत पचास है, तो इनका योग कितना हो गया, तीन पंचे पंद्रह और दो जीरो यानी कि पंद्रह सौ योग हो गया। हमसे पूछा सभी संख्याओं का औसत, बीस संख्या ये है, तीस संख्या ये, सभी संख्या हो गई भाई पचास, और पचास संख्याओं का योग हो गया इक्कीस सौ। हमसे पूछ रहा है औसत, तो कैसे निकलता भाई, योग में संख्या से डिवाइड कर दो, औसत पता लग जाता है। जीरो से जीरो कटेगा, पांच चौके बीस, एक बचेगा दस, पांच दूने का दस, यानी कि बयालीस आपके सवाल का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भाई बयालीस। औसत क्या होगा, बयालीस होगा, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। तो आप हमारे लिए एक काम करेंगे कि वीडियो को लाइक और अपने ही दोस्तों में शेयर करना है जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं भाई, उन तक तो वीडियो को पहुंचा दीजिए बस, ताकि उनकी हेल्प हो सके। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।